हाई एवरिवन वल्कम बाक तो मैं चैनल आज की वीडियो में मैं क्रियेट करने वाली हूँ रोजी पिंक मेकप लुक जो कि यह बहुत ज्यादा ट्रेंड में है और इस लुक को क्रियेट करने के लिए मैं वस यहां पर यूज कर रहे हूँ मैबलीन का फिट मी ब्लेस इन दे मैं आगे के वीडियो में मैं आपको स्टेप वाइज स्टेप मेकप करना भी बता दूंगी जो भी बिगनर्स हैं उनके लिए यह बहुत ज्यादा है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैं अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर ली हूँ इसके बाद आपक को फेस के जर्ट कर रही हूँ आप चाहें तो कोई भी प्राइमर उच्छा होता है यह जो भी क्यामिकल्स होते हैं मेकप में उसके हमारे स्किन को प्रेटिक्ट करता है तो प्राइमर लगाना ना भूलें तो चलिए प्राइमर को अच्छे के लगा लेती हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर यूज करूँगी बीबी क्रीम मैं फांडेशन लगाना प्रेफर नहीं करती हूँ जादा तो यहाँ पर मैं लॉरेल का ही बीबी क्रीम भी यूज कर रही हूँ मैं अबिलीन का भी बहुत यूँज कर चुकी हूँ यसान मैं फेवरी मेरा लउरेल का चल रहा है जो कि मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कि तने अच्छे कि यह पूरे ऐ हैं करते हैं उप्रिटेभ आपस पर सेख़ों को *** आपने जबीया का दो मैं आप फूलाइं कर रही हैं मैं यह सबस्टारिएasant लगा लगा ले बीबी क्रीम लगाने लगा लगा ने बाद मैं आप लाकम का में घर्मियों का टाइम हैं यहाँट बहुत जल्दी निकल जाता है मेरा फेस बहुत ऑईली है और बहुत जादा क्या बोलू मैं चिपचिपा होने लगता है तो इसके लिए मैं सब को सजिस्ट करूंगी आप जब भी बीवी क्रीम लगाएं उसके बाद पूरे मेक अप को करने के लिए कोई भी लूच पाउडर लगाना ना भूले अब चलिए देखते हैं कैसे मैं फिट मी का जो ब्लस है इन दे शेड वाइन इसको डिफरंट तरीके से कैसे यूज करते हूं तो सबसे पहले मैं इसको ब्रेश की हेल्प से आप चाहे तो अपने फिंगर का भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे मैं ब्रेश यूज कर रही हूं तो गाइज यू कन सी कितना प्यारा कलर आ रहा है ये अभी लाइक अज़ लव दिस लोक मैं जब भी मुझे मेक अप करने का मन होता है and I don't want to do heavier make-up तो मैं कुछ इस तरीके का make-up light make-up and pink light pink make-up बहुत ज़्यादा प्रेफर करती हूं अभी तो यह बहुत ज़्यादा trend में भी है तो मैंने अपने दोनों आँखों पे जो black है कुछ इस तरीके से मैं लगा ली हूँ आप देख सकते हो यह कितना प्यारा लग रहा है and the color बहुत ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है मैं इसको lower क्या बोलते हैं आँखों के नीचे भी लगा लेती हूँ जिसे कि मेरी आँखे थोड़ी बड़ी दिखती है इसके बाद as a blush तो हम सब लगाते हैं blush को तो आपको बस हलके हाथों से smile करते हुए brush में ज़्यादा नहीं लगाना है brush को अगर आप ज्यादा लगा होगे तो जोकर की तरह दिखने लगता है तो इसको इतना ध्यान में रखना है हमेशे start करो आप जितना कम हुशे के उतना brush मिलो और इसके बाद इसको apply करो और कुछ इस तरीके से मैं अपने nose पे और चिन पे भी लगा रही हूँ जिसे की यह मैं rosy lips sorry rosy look create कर पा हूँ अब आप देख रहे होंगे कि मैं कैसे अपने finger के help के इसको आज लिपस्टिक की तरह यूज कर रही हूँ यह मेरा one of the favorite shade है मैं जब भी इसको यूज करके आज लिपस्टिक फोटो डालती हूँ इंस्टा पे मुझे बहुत सारे comment क्याते हैं कि आप कौन सा लिपस्टिक यूज करती हो तो guys जब मैं लिपस्टिक भूल जाती हूँ या मेरा जो फेवरेट कलर है अगर वो लिपस्टिक मेरे पास खतम हो गया है तो मैं सबसे easy way है मैं blush को यूज करती हूँ यह बहुत ज़्यादा natural और बहुत बहुत प्यारा से लुक देता है आप देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है मैं like you can't imagine मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि मैं blush को as a lipstick use करूंगी बट एक दिन मेरे माइंड में आया मैं सोची कि जब lipstick को बहुत तरीकों से यूज कर सकते हैं तो why not blush तो मैं बस उठी और try की and मैं को बहुत अच्छा लगा now moving forward to the next step यहां पर मैं यूज कर रही हूं Maybelline का volume express waterproof mascara mascara हमारे eyelashes को volume देता है and when you apply mascara don't forget to apply on lower eyelashes as well and don't worry अगर अपका mascara इदर बदर लग जाता है you can easily remove it with the help of any makeup remover or with the help of just Vaseline and a cotton pad or a tissue here I am removing it with the help of tissue and Vaseline and you can see यह बहुत ही easily हट जाता है now जब यह हो गया then I used to fill my eyebrows with the help of eyebrow pencil which is Nykaa in the shade brown and मैं बस उनी पार्ट में लगाती हूं जहां पर मैं को लगता है की volume का requirement है you can see मैं बहुत light hand से अपने eyebrows को fill कर रही हूं and the best thing is यह जो eyebrow pencil है it comes with a very nice brush and with the help of this brush मैं यहां पर दोनों eyebrows को set कर लोंगी and you can see this is how it looks like and here the makeup is almost done and only the last step is I need to apply eyeliner eyeliner is optional if you want to apply then apply otherwise otherwise you can escape this process and yeah मैं यहां पर दिखाना चाहती हूं मैं कैसे eyeliner apply करती हूं मेरी बहुत सारी friends पूछती है तो for them I just want to I just want to tell them that always start from outer corner and then move towards inner corner so कुछ इस तरीके से मैं अपने दोनों आखों में eyeliner लगा लोंगी and after applying this eyeliner you can see this is how it looks like whole makeup look like if you like this rosy pink look don't forget to like comment and share thank you bye bye bye